ड्रिल करने के बाद अवशेष या रेजिडुअल को निकालना। ड्रिल पूरी होने पर तांबे के ट्रैक्स पर से टोनर रेजिस्ट निकालें। यह इसलिए किया जाता है ताकि सोल्डर आसानी से किया जा सके। टोनर रेजिस्ट निकालने का सबसे साधारण तरीका एसीटोन या मिथाइल एथिल कीटोन को बोर्ड पर रगड़ना है। हालाँकि यह तरीका काफ़ी आसान है, फिर भी कुछ लोग इसमें प्रयुक्त रसायनों से डरते हैं। रसायनों का त्वचा पर दुष्प्रभाव न हो, इसलिए ज़रूरी है कि रबर के दस्ताने पहनकर सफ़ाई का काम करें। यह भी ज़रूरी है कि सफ़ाई का काम खुली हवा में किया जाए ताकि लोग रसायनों के धुएँ इनहेल ना करें या उनसे कोई नुकसान ना हो। ड्रिल करने के बाद रेजिडुअल अवशेष निकालना। कुछ लोग रेजिडुअल या अवशेष निकालने का पुराना तरीका ही पसंद करते हैं। इस तरीके में पीसीबी को बारीक स्टील की रुई पर पेस्ट क्लीनर और गर्म पानी के मिश्रण से हल्के से रगड़कर साफ़ किया जाता है। इस तरह की सफ़ाई से पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं पहुँचता और सफ़ाई भी हो जाती है। पानी से ठंडा करना, वाटर कूलिंग। टोनर रेजिस्ट को बोर्ड से निकालने के बाद उसे पानी से धोया जाता है। ऐसा माना जाता है कि प्रभावी सफ़ाई के लिए पानी का तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होना चाहिए।